लोकसभा चुनाव लगातार रोचक होता जा रहा है और बड़ी बात यह है कि जिन मुद्दों को राहुल गांधी ने उठाया था जिन मुद्दों को अखिलेश यादों ने उठाया था जो मुद्दे जन अधिकार पार्टी के अध्यश के रूप में बाबु सिंग जिवाजी यहां पर पीडिये का जो फार्मूला है पीडिये के लोग कितना एकजुट होते दिखाई पड़ रहे हैं पीडिये का समीकरण तो बहुत बड़ा है पीडिये में बड़ी पॉपुलेशन कवर हो जाती है तो आप क्या देख पा रहे हैं कि पीडिये वाकई में कि एकजुट हो रहा है बहुत बहुत धन्वाद मिश्या जी मैं आपको बताओं कि जौनपूर बहुत पढ़े लिखे लोगों का जिला है बहुत समझदार लोग है और जौनपूर अखेला जिला है कि पीडिये का फार्मूला यहां सत्प्रस्यत कारगर है सब पीडिये के पूरे लोग पीडिये के तहट सब लोग एक साथ होकर के इंडिया अलायंस को इंडिया गळवंद्धन समाजवादी पार्टी के प्यास्विकों को जिताएं अच्छा पीडिये के साथ साथ पीडिये एक बड़ा सेग्मेंट है उसके साथ साथ आप क्या ये भी प्रयास कर रहे हैं कि सर्व समाज के लोग चुकि आपकी जो पॉलिसीज आप कहा रहे हैं कि तीस लाख नौकरियां जो किन सरकार ने रोकी थी वो हम देंगे उन तीस के लिए महिलाओं के लिए बड़ी बाते कई हैं तो किसान महिलाओं ये तो सरसमाज की लोग हैं जाए हैं महिलाओं को, हर वर की महिलाओं को समानता का दर्जा, सम्पत्ति में, जमीन में सब को अधिकार, तो हर वर की महिलाओं का, तो यह जो PDA है, उसमें सबी लोगों को, जो हमारे गरीब, कमजोर लोग हैं, और गरीब तो अगडों में بھی है, पिछ्डों में भी है, आदिवासि भी भी है, मुशलमान भाय भी है तो सब कोई समाहित है, PDA में कोई ऐसा सेक्षिन नहीं है, समाज का जो छूटा हुआ है सारे लोग समाहित है, और सब को साथ लेने का विचार है जो वोट का जो अधिकार है, यह कितना महत्मूड अधिकार है किस तरह से इस वोट के अधिकार का सदूपयोग करके लोग अपने बच्चों का भविश्य सुरक्षित रख सकते हैं आप बहुत अच्छी बात अभी समझा रहे थे लोगों को मैं चाहूंगा कि आप उसे रिपीट करें कि वोट देने का जो अधिकार है इसका कैसे सदूपय एक ही वज़े थी कि इस देश के जो गरीब और कमजोर लोग हैं वो अपनी मर्जी की सरकार बनाएं अपनी मर्जी का राजा चुने ताकि जो उनके लिए काम कर सके और जिंदगी भर के लिए नहों पांच साल के लिए हो जो उनके लिए काम करें लोग पांच साल बाद बाबा साब मेटकर ने कहा कि ओट ये वो तलवार है कि अगर हम इसका सही इस्तेमाल करेंगे तो दुस्मन का गला काटेंगे और गलत इस्तेमाल करेंगे तो हम अपना गला काटेंगे गला काटने का मतलब यह नहीं कि तलवार से काटेंगे हम अपने हक अधिकार ले लेंगे जो हमारा हक अधिकार मारता है वो नहीं मार पाएगा चोधी चर्ड सिंग हमारे देश की प्रधान मंतरी थे वो ओट के लिए किसान भाईयों से एकसर एक बात कहते थे वो किसान नेता थे तो कहते थे जब किसानों के बीच में जाते थे कि ए मेरे किसान भाईयों आपकी एक आख खेत में हो तो एक आख बिधान सभा और लोग सभा में हो क्योंकि आपके हित का कानून बिधान सभा और लोग सभा में बनता है जो जीत के जाते हैं वो बनाते हैं खास सस्ती मिलेगी कि महंगी मिलेगी इसका फैसला और कहीं नहीं होता वही करते हैं जो आपके ओट से जीत के जाते हैं इसलिए आने वाले चुनाव में ओट से शरकार बनती है राजा बनता है आपके बच्चों को नोकरी वही देता है जो जो ओट से जीत के जाता है। खास सस्ती मिलेगे कि महेंगी मिलेगे उसका फैसला वही करता है जो ओट से जीत के जाता है। आपको जो कुछ लोग 5 किलो अनाज की दुहाई देते हैं वही देते हैं जो आपकी ओट से जीत के जाते हैं। साप के लिए शड़के हमारे लिए वही बनाते हैं जो ओट से जीत के जाते हैं बिजली की समस्या का समधान वही करते हैं जो ओट से जीत के जाते हैं इस्कूल कालेज हमारे बच्चों के लिए वही खोलते हैं जो हमारी ओट से जीत के जाते हैं तो जब गरिब का कम्जोर का किसान करें जीतके जौर ज्श्वायजी जौनपूर के किसानों से भी आप मिलरे हैं जौनपूर के किसानों कि क्या दशा आप देख़ yrajeis pandasya JUST जौनफूर का कमोबे जेहां नहीं। मैंने बताया ना कि यूरिया की बोरी पहले 50 किलो की होती थी अब पहले वो कुछ दिन पहले हुई 45 की अब हो गई है 40 किलो की और रेट भी बढ़ गई किसान की आमदनी जो 8 साल पहले 9 साल पहले अगर 100 रुपिया होती थी तो वा 30 रुपिया 40 रुपिया रह गई है आमदनी दो गुना की बाती आमदनी 70% घट गई है 30% बची है किसानों की वह दोटे साइब महिगाई बड़े पैमाने पर है डीजल प्रेट्रोल बड़े पैमाने पर महिगा हुआ है जोनपुर की ग्रहस्त महिलाओं के लिए क्लिए जो घर चलाती है और महिगाई की आप चर आप मिशा जी बहुत गैराई पर जाते हैं आपको हाँ चीज का नालेज है सबसे ज्यादा प्रभायुत तो हमारी बेहने हैं मैलाएं घल की ग्रहनी है किचन का वजट पूरा दो गुना तीन गुना बढ़ गया है जितना हम अपने बच्चे हमारे खाना मांगते हैं हम दे नहीं दे पाते हैं बच्चों को हम सिच्छा नहीं दे पाते हर मां चाहती उसकी बेटी उसका बेटा पढ़े आगे बढ़े सिच्छा इतना महंगी हो गई है कि नहीं बच्चों को पढ़ा पा रहे हैं नहीं हम आगे बढ़ा पा रहे हैं तो महंगाई की मान मुझसे तो रची सिच्छा और फ्री सिच्छा देना चाहते हैं, रोजगार चाहते हैं, पुरानी पेंसन चाहते हैं, तो हमें, जो हमारा इंडिया घटबंधन है, समाजवादी पार्टी की जो प्त्यासी हैं, मैं बावो सिंग को स्वागा हूँ आज की डेट तक, और या जो भी हमारा पत्तियासी आए उसको चुनान इसान सैकल के सामने वाली बटन को दबा करके आप अपना इशने और आशिरवात दे करके उसको लोग सब्सक्राइब